क्या होगा अगर तुम एक जंगल में स्पॉन हो जाओ वो भी माइनक्राफ की 1.17 वर्जन में जहाँ जारो तरफ पेड़ी पेड़ है तो क्या तुम एसे जंगल में सर्वाइव कर पाओगे तुमारा तो पता नहीं लेकिन मेरे साल तो बहुत एपिक चीज़े हुई चो मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं करी थी तो कमर सीधी कर लो, पॉपकॉर्ण ले लो और इस अमीजिंग जर्णी का हम साथ में देखते हैं Day 1 हम लोगों ने अपने सर्वाइवल वीडियो में देखा था कि हम एक जंगल में स्पॉन हुए थे और हम लोगों ने कसम खाई थी कि हम इस सीरीज में वेजिटीरिन बनके रहेंगे क्योंकि मैं रियल लाइफ में भी वेजू हूँ बस केक में एक चलता है और लखिली मुझे बहुत सारे मेलन्स वहां मिल गए जिने मैंने बहुत प्यार से तोड़ा उसके बाद मैं खुदाई करने का सोच रहा था लेकिन टेंशन था कि इस जंगल में कहां पे खुदाई शुरू करूँ तो भाई पास में मुझे केव मिल गया जहां हम लोगों ने डिगिंग स्टार्ट कर दी और हमें पास में ही आयरन मिल गया अब यह इंपोर्टेंट बात यह वर्ल्ड मैंने गलती से 1.16.5 में क्रियेट कर दिया था लेकिन अगले दिन इसे मैंने 1.17 में खेला इसलिए 1.17 में 16.5 जैसा लगेगा लेकिन उसके अगले दिन मैंने इसे ठीक कर लिया था और उस आयरन को अपने गिरफ में लेने के बाद हम आयरन की पिकेक्स बना के जीवन में आगे बढ़ गए हमारी शुद दिन्दी पर गौर किया क्या आपने इसी बात पर एक लाइक ठोक दीजे फिर खुदाई करते करते हमको अपने पहले ही दिन डायमेंड मिल गया उसकी खुशी में हमने एक तस्वीर ली और 5 डायमेंड लेने के बाद हम लावा के पास गए रेड स्टोन लेनी के लिए आखिर हमारे अंदर पूरा लालच भी दोबहरा हुआ है और रेड स्टोन लेनी के चक्कर में हम लावा में गिर गए और हमारा किस्मत ओपी है इसने हम हाफ़ट पर बच गए थे पापरे वो सीन लेजेंटरी सीन था जो तुम लोगों ने पिछले वीडियो में भी देखा था मेरे कल फिशियर बना कि हम लोगों ने एक एक शीप को नंगा किया ताकि हम बैड बना सके और हमने बैड रेड़ी करके रिस्पॉन पॉइंट सेट कर लिया फिर नेक्स डे हमें एक बहुत बड़ी गुफा दिखी जिसे तुम लोगों ने बताया कि रवीन कहते हैं और वही पर हम लोगों ने डायमेंड माइन करने का डिसाइड किया और मैंने वर्ल्ड को 1.17 में ट्रांसफर कर लिया था तो मैं रवीन की नीचे गया वर्ल्ड को एक्स्प्लोर करने के लिए लेकिन उसके पहले मैंने एक चोटी सी कुटिया बना ली तरह कि मैं वहाँ अपना बचा कुछा समान रख सकूँ और वाटर बकेट लिके हम अंदर कूद गये हमने देखा कि नीव अपडेट में तुक आयरेन हमें रो में मिलता है और अब है इससे फ़र्नेश में बार बार स्मेल्ट करना पड़ता है क्या फालतू काम है और फिर हमें ड्रप स्टून भी मिला जो एक निव एलिमेंट है इसका कोई कामी नहीं है लेकिन वसे डेकोरेशन के काम हैगा और फिर मुझे आपर कुछ नीला नीला दिखा मुझे लगा भाई साब यहां उपर में ही डाइमेंड मिल गया नेया अपड क्या होगा माइनक्राफ फालो का फिर मुझे नीचे पानी में कुछ लेहराता हुआ दिखा भाई यह बहुत ही वीर्ड था इससे मिल डैमेज में मिला तो मैं एक बर के लिए पीछे हुआ फिर जैसे ही मैं वापस आगे गया तो गायब हो गया यह सच में बहुत अजीब सा और नाई को एक खास काम का है यह भी शायद सिर्फ डेकोरेशन के ही काम आएगा उसकी माय मैं मैंने रवीन पर रास्ता बनाया थाकि मैं आराम से उपन रिचे जा सकूँ और डाइमंड माइन कर सकूँ फिर मैं जैसे ही घर लोटा भाई साम मुझे सामने विच दिख गई के लिए और एक ही सेकेंड में मुझे अपका चल गया इथनी जल्दी यह आरसान नहीं होगा वह बहुत बुदी तरी किसा मार रही थी मुझे यस फिर मैंने कहा कि हम से नहीं होगा तो कोई बात नहीं हम आइरन मैं को बुलाएंगे यस गाईज मैं गर गया और मैंने अपन मुझे ही भाग जाना चाहिए फिर मैं दोबारा से वीच को पिलने गया और आखिरकार मैंने उसे माट दिया या लेकिन यह क्या हुआ मुझे से सिर्फ दो रेड स्टोन मिला कितना प्रैंक होगा यार मेरे साथ यह भगवान फिर मैंने उस दुख भरे लंबहे को हटाया औ और हम वेजिटेरियन है तो हम एक फार्म बनाना पड़ेगा ताकि हमारे पास खाने पीनी का unlimited source हो लेकिन हम तो जंगल में है या तो हर जगह या तो पहाड़ है या पेड़ है कुछ भी बनाने के लिए मुझे प्रेरिया को साफ करना पड़ेगा जिसमें बहुत टाइम रहा था क्योंकि हमारे फेवरेट क्रीपर्स दोंभी सबा कि मुझे अपना प्यार दिखा रहे थे करो ना हमें प्यार दूर से ही खेड़ोना मेरे यार क्या बात है मझा शायरी तो हमारी आई जाती है वीडियो में आज की शायरी भी आप नीचे कमेंट में खिड़काई द गया जंगल में स्पॉन ही क्यों होना था मुझे यह जब मैं जमीन साफ कर रहा था तो मुझे लावा की आज भी आ रहे थी और मैंने यहां डिक करके देखा तो नीचे लावा पूल मिल गया और यार यह दा बहुत बढ़िया हुआ अब हमें बहुत सारा उपसीडियन मिल जाएगा यानि हम नेधर पोटल बना लेंगे और हमें ऑपसीडियन मिल गया तो यानि हम एंचांटिंग टेवल भी बना लेंगे तो अब हम डाइमंड माइन करनी जाएंगे तो हम फॉर्चुन 3 का पिक एक्स देखे जाएंगे हाला कि किस्मत होनी चाहिए फॉर्चुन 3 जल्दी से मिल जाए लेकिन ठीक है ऑप्टिमिजम भी एक बहुत अच्छी चीज होती है काफी मेहनत मशक्कत के बाद अब तुम लोग देख सकते हो गाइस जो एरिया पूरा भरा हुआ था उसे हम लोगों ने इतना साफ कर दिया है अब यहां पर हम घर बनाने का सोच रह कौन सा तो हम एक्सपी फार्म बना पाएंगे लगता है और एरिया साफ करना पड़ेगा हमारा खाना अल्मूस्ट खतम होने वाला था तो मैंने सुचे दो च्यार तर्बूजी उगा लिया जाए हाला कि यह तर्बूज उगाने का सही तरीका नहीं है लेकिन ठीक है एक उगेगा एक ही सही और इससे हमें एक नए आडवांस्मेंट भी मिल गया और बहुत सारा मेहनत नशक्कत करने के बाद हम लोगों ने देखा तो हमारा तर्बूज उग चुका था इसे देखकर मुझ का पहला फार्मिंग अब हमने घर बनाना शुरू कर दिया मैं सोच रहा था कि एक वुड़न हाउस बनाओं क्योंकि पहले तो वुड़ी हमारे पास जंगल में से बड़ा बनाएंगे और थोड़ा सुन्दर बनाएंगे मतला हमारा मेन फोकस होगा घर को सुन्दर बनाना इ क्योंकि रात को तो मॉब्स आ जाते थे बड़ा इंटेंसिव काम हो जाता था लेकिन हम लोगों ने जैसे तैसे से करी लिया और ये देखो गाईज हमारे घर का वन सैड लोक ऐसा दिख रहा है तो ये तो मुझे तो काफी अच्छा लग रहा है अब इसे मुझे एल में शे ओर फाइनल टच देने के लिए मैंने सट पड़े ग्लासिज लगा दिए जाए तो मैंने सैंड को पकाया और फिर हमने यहाँ पर थोड़ा ग्लासिज लगा दिए जिससे कॉसम से घर में एक अलग ही लुक आ गयी मतलब मज़ा ही आ गया और ये देखो हमारा घर ऐसा दिख कर दी ताकि मॉब्स यार बार बार ना आए एक बार के लिए बहुत परीशान हो गया मुससे और घर को थोड़ा से डेकोरीट करने के लिए यह थोड़ा सुन्दर लगे मैंने दू फेंस को गेट के बाहर लगाया है और मैं उसके उपर कैंफ आया लगा कि इसे बुझा अगली रात को जब मैं घर को और ठीक करने निकला तो मैंने देखा कि पीछे सौंबी मेरे भंगड़ा कर रहा है थोड़ी देर में इसका दूस पीस के साथ भंगड़ा करने आ गया तुम लोग जानते हो मेरा दिल कितना बड़ा है तो मैंने सोचा कि ठीक है मैं भी तुम लोगों कमपनी दूँगा फाइनली कुछ दिन और महनत करने के बाद हमारा घर अल्मोस्ट हो गया था लेकिन मुझे इसका रूफ चेंज करना था मतलब वो थोड़ा सा कलर अच्छा नहीं लग रहा है तो मैंने सोचा कि मैं थोड़ा डार्क प्लैंक्स लेके आता हूं तो मैं उसको लेने के लिए ज हादियार रखवा लिए फिर जहां पर मुझे लाव मिला था वहां पर मैं गया और मैं उसके ऑपसीडियन बना लिए टाइन था एंचेंटिंग टेबल बनाने का और हम लोगों का एक एंचेंटिंग टेबल रेडे हो गया हम लोग जब थोड़ा और लेकटी खटा करने चाकि अब घर के रूप को चेंज करी देता हूं क्योंकि मुझे घर सच में सुन्दर नहीं लग रहा था फिर से इतना महनत करना पड़ रहा है लेकिन क्या करेगा मुझे अच्छा नहीं लगा तो गाइस तुम लोगों याद है यह हमारा पहला घर था फिर हम लोगों ने एक घर बनाया जो तुम लोगों ने देखा था और अब मैंने उसको चेंज कर दिया है तो अब इसका लुक देखो तुम लोग और बताओ ये कैसा लाग रहा है मैं तब एको कितना फार्क आ गया है ना इसका रूफ का कलर चेंज कर देने से ओमाइगा ये फैंटम मुझे मिल गया भाई अब हमें फैंटम मेंब्रेन भी मिल जाएगा जो पोशन बनाने में बड़ा काम आता है मेंब्रेन और यहीं सामने हम लोगों ने चाल पांच बीज भी लगा दी थे अपने मेलन के ताकि हमें थोड़े बहुत मेलन और मिल जाए उसमें से एक और मेलन उग ग ने इंटेन भी बना सकते हैं जो लाइट की थरह काम करता है वादल पंकिन के बहुत सारे यूज है इसलिए मैं मेलन का फार्म नहीं बनाऊंगा मैं पंकिन का बहुत बड़ा वाला फार्म बनाऊंगा और येस अब मेरा नेक्स मिशन उसी पर था घर तो हमारा रेडी होई चुगा है और पंकिन को स्ट्रेट लाइन में फार्म करते हैं और हमारे पास पानी की तो कमी नहीं हम रिवर के पास खड़े हैं या स्ट्रेट लाइन में मैंने पंकिन के बीज लगा दिये और बीच में मुझे पानी रखना था एक लाइन मैंने पानी का रखा और फिर दो यहाँ पर मैंने gap रखा, यानि हम pumpkin का पूरा farm बना रहे हैं pumpkin का farm ऐसे काम करता है कि जहाँ पर हम beach लगाते हैं वो उसकी side में grow होता है, side वाले land पर इसलिए हमें एक land वहाँ side में छोड़ना पड़ता है तो इसमें मैंने बहुत time invest करके एक बढ़िया सा farm बना लिया pumpkin का और जब हमें pumpkin मिलेगा तो इतना सारा मिलेगा कि मुझे समझ में भी नहीं आएगा कि मैं pumpkin का करूं क्या और फिर हम जब अपने घर के पास गये तो वहाँ पर wheat भी उग गया था यार मतब घर भी अपना एक अलग सा सुन्दर लगने लग गया और हमें wheat मिल गये तो जिससे मैंने bread बना लिया farm पर मैंने फिर से काफी दिनों तक महिनत किया और इसे और बढ़ा किया अलागी हमें पूरी पूरी राज जगना पड़ रहा था जॉंबे से लड़ना पड़ रहा था लेकिन ठीक है यार मुझे मज़ा बिगा कर आ रहा था कोई चंता ही नहीं रहे तो yes guys अब हमारा next mission है XP farm बनाना लेकिन I guess ये वीडियो काफी लंबा हो गया है और हम लोगों ने अल्रेडी 25 days complete कर लिये आगे का 25 days हम दूसरे वीडियो में देखेंगे ये वीडियो तुम लोगों कैसे लगी मुझे like करके बताओ यार बड़ी मेहनत लगी है इस वीडियो का बनाने में तो मैं इसका next part जल्दी से जल्दी release कर दूँगा मैंने इस 100 days तक खेला है और कुछ नए आइडिया उस इस हमारे वर्ल्ड के लिए तु मुझे कमेंट में बताओ मुझे कमारी कमेंट का पीस सबीसे इंतजार रहता है और आज की शायरी भी निच्छे कमेंट कर देना तुम लोगी innovative शायरी है परने में मुझे बहुत मसाता है तो भाई मिलते हैं next episode में तब के लिए बाई